Hello dear students. Poem Colonel Fazackerley Butterworth Toast composed by Charles Causley. Charles Causley was a writer of short stories and poetry and is remembered for the simplicity. उसकी सिंप्लिसिटी जो उसके थॉट्स और इमोशंस में थी उसके बारे में हम पढ़ेंगे। तो ये एक कैरेक्टर पे बेस्ड पोएम है कर्नल फेजकर्ली बटरवर्थ टोस्ट। ये कर्नल थे, रिटायर्ड कर्नल थे जो बहुत बूढ़े थे। तो once upon a time he bought a big castle. उन्होंने एक, जब वो रिटायर हो गए थे तो उन्होंने एक बड़ा सा कैसल खरीदा। पुराना था, काफ़ी टाइम से बना हुआ था, खंडर टाइप का था। तो उसकी, उसमें अपनी फर्स्ट नाइट ये गुजार रहे हैं। इनको एक गोश्त दिखता है। तो वो गोश्त देखकर इनका क्या रिएक्शन होता है, ये गोश्त को कैसे ट्रीट करते हैं या डरते हैं या क्या करते हैं, we will read in the poem. Very very interesting poem. Let's begin. Colonel Fazackerley Butterworth Toast, this is the name of that guy, ये कर्नल का नाम है। Bought an old castle completed complete with a ghost. Castle होता है अ बिग पैलेस, किला टाइप का, बंगलो, बंगलो से भी बड़ा किला। कंप्लीट विद अ गोस्ट, जिसमें पूरी तरह एक भूत था। But someone or the other forgot to declare, लेकिन जब उन्होंने खरीदा तो किसी ने उसे, उन्हें इस बारे में डिक्लेयर नहीं किया, बताया नहीं। वैसे भी कोई नहीं बताएगा कि ये भूतिया बंगला है। To Colonel Fezzik that the spectre was there, कि वहां पर एक गोश्त है। जब उन्होंने ये बंगला खरीदा तो किसी ने उन्हें ये नहीं बताया कि वहां पर एक स्पेक्टर यानी कि गोश्त भूत है। On the very first evening, पहले ही दिन जब उन्होंने अपना ये बंगलो लिया, कैसल लिया, उसकी पहली शाम, वाइल वेटिंग टू डाइन, खाना खाने से पहले, dine means dinner, full form is dinner, the colonel was taking a fine sherry wine. Colonel बैठे हुए थे, अपना बॉनफायर जल रहा है, बैठे हुए अपना एक वाइन का ग्लास लेकर बॉनफायर के सामने, चिमनी के सामने, खाने से पहले। When the ghost with a furious flash and a flare, this is the movement of the ghost, furious flash, एक रोशनी की तरह, एक फ्लैश की तरह, एंड फ्लेयर, बिल्कुल चमकती हुई सी एक रोशनी सी आई कुछ चिमनी के आसपास से घूमती हुई बाहर आया। Shot out of the chimney and shivered, beware. फटाफट शॉट आउट, चिमनी से बाहर निकला एक चमकती हुई सी एक शाइनी सी कोई चीज, और वो बोला बिवेयर, सावधान। Colonel Fazakerley put down his glass, उन्होंने ग्लास हाथ में पकड़ा हुआ था वो नीचे रख दिया।
एकदम से कुछ हुआ तो उन्होंने वो ग्लास नीचे रख दिया जो उनके हाथ में था। And said my dear fellow that's really first class और उन्होंने कहा, अरे वाह दोस्त, क्या फ़र्स्ट क्लास एक्शन है, क्या परफॉर्मेंस है, क्या झटके से आए हो, मज़ा आ गया। Just can't conceive how you do it at all और उन्होंने तो उसका मज़ाक ही बना दिया और उन्होंने कहा ओह I can't imagine तुमने ये सब कैसे किया? Imagine you are going to a fancy dress ball मुझे ऐसा लगता है जैसे तुम किसी फैंसी ड्रेस कंपटीशन में जा रहे हो। मीन्स वो बैठे हुए थे अपना ग्लास हाथ में लेकर। सडनली एकदम से एक चिंगारी सी आई और एक शाइनी सी कुछ तेज चिंगारी फ्लेम टाइप आया और बोला, सावधान। और उन्हें, उसे देखकर जो कि कर्नल फिजिकली को डरना चाहिए था, वो हंस पड़े और उन्होंने अपना ग्लास हाथ से लग दिया और उन्होंने कहा, अरे वाह दोस्त, क्या परफॉर्मेंस है, क्या तुम्हारे आने का तरीका है, मज़ा आ गया। मैं तो ये भी नहीं सोच पा रहा कि तुमने ये सब कैसे किया, क्या तुम किसी फैंसी ड्रेस कंपटीशन में जा रहे हो? मीन्स उसकी अपीयरेंस देखकर कर्नल ने ये सब कहा। At this the dread ghost gave a withering cry और ये सुनकर गोस्ट को बहुत गुस्सा आया और वो चिल्लाया। Said the colonel his monocle firm in his eye और कर्नल ने कहा, जो ए, उन्होंने एक आँख में एक ग्लास पहना हुआ था, देखो इनका चश्मा एक ही है, सिंगल है। This is monocle firm in his eye अब उनकी आँख पे जो लगा हुआ था, पुराने जमाने में एक ही आई का, एक आई वाला चश्मा है। Now just how you do it I wish I could think उन्होंने कहा, अरे यार तुमने ये कैसे किया, मैं तो ये समझ ही नहीं पा रहा, मज़ा आ गया। Do sit down and tell me, please have a drink. उन्होंने अपना ग्लास उसे ऑफ़र करा और बोला, दोस्त बैठ जाओ और मेरे साथ एक ड्रिंक पियो। आपको क्या लगता है ऐसा सीन आपके साथ होगा तो आप तो डर जाओगे, चिल्लाओगे। गोस्ट ने भी यही एक्सपेक्ट किया था कि वो मुझे देख के चिल्लाएँगे, शोर मचाएँगे या स्क्रीम करेंगे, but this is all opposite thing happening. आगे क्या होता है देखते हैं। The ghost in his phosphorus cloak gave a roar. Cloak होती है ड्रेस। गोस्ट ने जो वो फॉस्फोरस एक चमकीली सी पेल येलो कलर की ड्रेस पहनी हुई थी जो आप देख रहे हो पिक्चर में, उसने रोअर किया, चिल्लाया, वो चिढ़ गया, किलस गया, इरिटेट हो गया। And floated about between ceiling ceiling and floor, floated, और फिर वो घूमने लगा। घूमने, कभी सीलिंग माने छत पे जाता था, फ्लोर माने कभी नीचे आता था। गुस्से में वो इधर उधर घूम रहा है, ऊपर नीचे। He walk through a wall, एक वॉल से पार हो गया। And return through a pane, और ग्लास से अंदर आ गया। पेन होता है खिड़की का शीशा, दरवा, दरवाजे वॉल से गया और खिड़की से अंदर आ गया। And backed up the chimney and came down again, और फिर चिमनी में घुस गया और फिर वापस आ गया। मीन्स वो छटपटा सा रहा है, अंदर बाहर बाहर अंदर हो रहा है। Why? To scare mister Fazakerley.
Colonel Fazakerley को डराने के लिए। लेकिन कर्नल फेजकली क्या क्या इसमें रिएक्शन होता है? Said Colonel with a laughter I am feeling quite weak और वो तो ये सब देखकर ठहाके मार के हंसने लगे। लाफ्टर is loud laugh बहुत ज़ोर से हंसने लगे। I am feeling quite weak मुझे बहुत हँसी आ रही है। मुझे बहुत कमज़ोरी सी महसूस हो रही है। क्यों? क्योंकि वो इतना ज़्यादा हंस रहे हैं। As trickles of merriment ran down his cheek उसकी, उनकी आँखों से हँसते हँसते आँसू भी निकल आए। मीन्स वो लग रहा है कि ये कितना एंटरटेनिंग सा परफॉर्मेंस कर रहा है। मज़ा आ रहा है भाई, वाह। My house warming party I hope you won't spurn ओहो तो ये मेरी हाउस वार्मिंग पार्टी चल रही है। हाउस वार्मिंग पार्टी क्या होती है? गृह प्रवेश सुना होगा आपने। तो कह रहा है कि लगता है मेरे गृह प्रवेश का ये एंटरटेनिंग पार्टी चल रही है और तुम इसे, इसमें रिजेक्ट नहीं करोगे, मना नहीं करोगे। You must say you will come and you will give us a turn अच्छा तो जब मेरी हाउस वार्मिंग पार्टी में रखूँगा तो तुम ज़रूर आना। You will you will say you will come तुम लोग, तुम आना और you will give us a turn और तुम ये सब फिर से करके दिखाना, अपना ये शो फिर से दिखाना। एट this ओफो इतना डराने के बाद ये ये मुझे रिटर्न मिल रही है। At this the poor spectre quite out of his wits अब वो अपना आपा खो चुका है, उसे गुस्सा आ रहा है उस गोस्ट को। Out of his control proceeded to take himself almost to bits proceeded means आगे बढ़ता है और अपने आप को इतनी ज़ोर से हिलाता है कि वो टुकड़े टुकड़े हो जाए। He rattled his chain. Rattling is a sound of chains. Clatter is a sound of bones. Bones. उसने अपनी चेनें रैटल करी, जिस चेनों में वो बंधा हुआ था, उसके गले में आप देख रहे हो चेन पड़ी है, उसने वो चेनें हिलाई, उसने अपनी बोन्स, हड्डियों की आवाज़ें निकाली। And he filled the whole castle with with mumbles and moans. These are also sounds. और पूरे ही कैसल में उसकी चिल्लाने की, चीखने की डरावनी आवाज़ें गूंजने लगी। Why is he doing this? To scare Colonel Fazakerley. But Colonel Fazakerley just as before, लेकिन कर्नल फेजकली का कैसा बिहेवियर था? जैसे पहले था। Was simply delighted and called out encore. और उन्होंने पहले की तरह ही रिएक्ट किया। वो तो और डिलाइटेड मीन्स वेरी हैप्पी, वो और खुश हो गए और बोले एक बार और हो जाए जरा, क्या परफॉर्मेंस थी, क्या हड्डियाँ कड़कड़ाई हैं भैया, जरा फिर करके दिखाना। At which the ghost vanished. और इतनी इंसल्ट देखकर गोस्ट वहाँ से गायब हो गया, डिसअपियर हो गया। Efforts, his efforts in vain. और उसके सारे एफर्ट्स जो भी वो कर रहा था, इतने आइटम कर रहा था, यहाँ से वहाँ जाना, हड्डियाँ कड़कड़ाना, चेन्स क्लैटर करना, ये सब उसका वेस्ट गया, in vain, waste. And never was seen in the castle again. वो इतना गुस्सा हो गया, इतना इरिटेट हो गया कि वो कैसल छोड़ के चला गया, फिर वहाँ कहीं नहीं दिखा। Oh dear, what a pity, said Colonel Fezzik. Colonel Fezzik कहने लगे, अरे यार कहाँ चला गया, what a pity, I don't know his name so I can't call him back. मुझे तो उसका नाम भी नहीं पता। अब जब भी वो ग्लास देख रहे हैं, वो कह रहे हैं, वो कहाँ एंटरटेनिंग क्रिएचर चला गया यार, मैं तो उसको बुला भी नहीं सकता। And then with a smile was that that was hard to define और फिर उनके चेहरे पे एक हँसी थी जिसके बारे में हम ज़्यादा कह ही नहीं सकते। Colonel Fazackerley went to dine और इसी खुशी के साथ कर्नल फेजकले खाना खाने चल दिए। So children, this was the poem. It is composed by Charles Causley. Very entertaining, very, very nice poem. I hope you have understood it well. Thank you. Do subscribe my channel and share my video more and more among your classmates. Thank you.